Dear student, we have to discuss about art, drama and music. हमारा क्वेश्चन ये है कि हम बच्चों को Art, Drama और Music क्यों पढ़ाना चाहते हैं और क्यों पढ़ाना चाहिए। हमारे यहाँ हमारे कल्चर के अंदर, चाहे वो डेवलपिंग कंट्री का हो या डेवलप कंट्री का हो, बहुत से लोगों का फोकस ये होता है कि बच्चों को बुकिश नॉलेज दिया जाए, रिक्वायर्ड स्किल दी जाए और उनके वो बिहेवियर डेवलप की जाए जो उनके प्रोफेशन की नीड है। ये तीन चीज़ें जो हैं that is a part of the life. लेकिन अगर हम इन तीन चीज़ों से अलहदा होकर कोई बात करते हैं और अलहदा होकर हम कुछ करिकुलम का हिस्सा बनाते हैं, तो वो तीन चीज़ें जो है वो हमारे पास आती हैं, Art, Drama and Music. छोटे बच्चों में Art का एक सब्जेक्ट रखा जाता है, Drama प्ले करने के लिए एक रोल प्ले बनाया जाता है, छोटे छोटे ड्रामे बनाए जाते हैं जहाँ पे बच्चे प्ले करते हैं, Music का अरेंज किया जाता है और Music बच्चे सीखते हैं। अगर कोई गिटार बजाना चाहता है तो वो गिटार बजाना सीखता है, अगर कोई पियानो बजाना चाहता है तो वो पियानो बजाना सीखता है। अब ये क्यों किया जाता है, उसकी जो चंद वजूहात हैं जिसकी वजह से ये सब्जेक्ट इनको पढ़ाया जाता है और इसको इवेलुएट भी किया जाता है। पहली बात तो ये है वो क्यूरियासिटी क्रिएट करना है। देखें, बच्चा क्यूरियस कब होता है? जब उसको थोड़ी सी चीज़ बता दी जाती है, थोड़ी सी समझा दी जाती है, उसके बाद उसे कहा जाता है किया जाए। ये तीन चीज़ें जब उसने रोल प्ले करना हो ड्रामे के अंदर, जब उसने कोई Art एंड डिज़ाइनिंग करनी हो या Music, तो यहाँ पर बच्चों के अंदर एक इंटरेस्ट डेवलप होता है और वो इंटरेस्ट जो है वो उनको क्यूरियासिटी की तरफ लेके जाता है। क्यूरियस होते हैं कि मैंने ये लर्न करना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहला हमारा ऑब्जेक्टिव जो है इन तीन सब्जेक्टों पढ़ाने का वो ये है कि बच्चों में क्यूरियासिटी क्रिएट करना है, फिर क्रिएटिविटी को इन्हांस करना है। जब हम बच्चे को कहते हैं कि जी आप ये एक डिज़ाइन करें जी, आप देखें आप वहाँ पे गए थे, किसी हिल एरियाज पे गए थे, कोई ऐसी जगह पर आप गए हैं, आप रेलवे स्टेशन के ऊपर गए हैं, आप वहाँ पे इसको ड्रॉ करें, तो बच्चा उस चीज़ के बारे में सोचता है, सोचने के बाद उसकी ड्राइंग ड्रॉ करता है।
कुछ हमारे पास इमोशनल स्किल्स डेवलप होती हैं और कुछ हमारे पास वैल्यूज़, एक गुड वैल्यूज़ भी ड्रा होती हैं। अब बाज़ औक़ात हमारे कुछ टीचर्स ये बात करते हैं कि हम बच्चे की क्रिएटिविटी जो होती है हम उसको खुद ख़त्म करते हैं। और वो कैसे ख़त्म करते हैं कि बाज़ औक़ात बच्चा जो है वो किसी भी चेयर को या टेबल को कोई विंग्स लगा के उसको उड़ा के दिखाने की कोशिश करता है और हम उसको स्नब कर देते हैं, हालांकि वो आउट ऑफ द बॉक्स सोच रहा है और वो ये सोच रहा है कि क्या ये टेबल भी उड़ सकती है अगर हम इसके साथ ये लगा लें। तो बुनियादी तौर पर उसके अंदर क्रिएटिविटी क्रिएट होती है। तो इसका मतलब ये हुआ हम क्यूरियोसिटी, क्रिएटिविटी, इमोशनल स्किल्स और उनके अंदर गुड वैल्यूज़ अगर हम क्रिएट करना चाहते हैं तो हमें Art, Drama और म्यूज़िक पढ़ाना पड़ता है।